नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपको दोस्त संचित, स्वागत करता हूं KnowledgeGATE प्लेटफॉर्म पे। अभी बात कर रहे हैं एल्गोरिदम्स में और now we are discussing sorting. इस वीडियो में बात करूंगा bubble sort या शेल सॉर्ट या सिंगिंग सॉर्ट के बारे में। अलग-अलग नाम से इसको जाना जाता है, बहुत खूबसूरत आइडिया है और bubble by bubble, bubble by bubble ये कैसे काम करता है अब वो सब जानेंगे। तो एक बार मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ इस वीडियो के चैप्टर्स कौन-कौन से होने वाले। सबसे इंपॉर्टेंट क्या कंसेप्ट है, क्या आइडिया है bubble sort का, तो पूरा बेसिक डिस्कशन आपको समझाऊंगा। उसके बाद Dry Run हम करते हैं, तो सिर्फ आइडिया पढ़ के नहीं सोचने वाले हैं, इसको Dry Run करेंगे तो प्रॉपर एरे लेकर इंडेक्स के साथ, वैल्यूज के साथ डिटेल में एल्गो डिस्कस करूंगा कि आप तुरंत जाओ उसको इंप्लीमेंट कर लो, वो वाली कहानी। Then will do the analysis of it, complexity क्या है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, इंटरनल है, एक्सटर्नल है, स्टेबल है, अनस्टेबल है, डिवाइड एंड कॉन्क्योर है, सब्ट्रैक्ट एंड कॉन्क्योर है, क्या है, वो सारी चीजें। And finally the ending remark, conclusion कि यार हम इसके बारे में क्या बोल सकते हैं, किस तरह का आइडिया ये है। Yes, so now talking about one by one. सबसे पहले ये एनिमेशन देखिए, बहुत शानदार है, पूरा आइडिया आपको इससे समझ आ जाएगा। मैं एक एक करके साथ में चलता हूँ। देखो क्या करता है, इसको bubble sort क्यों बोलते हैं, जैसे आप देख रहे हो इसने इन दोनों पर बबल बनाया पहले, है ना, और ये देख रहा है रिलेटिवली क्या करता है, by you know level by level, जैसा आप देख रहे हो इटरेशन बाय इटरेशन ये बबल बना के चलता है, इसलिए हम इसको काइंड ऑफ बबल बोलते हैं। वो तो आइडिया है, वैसे आप मान के चलो दो वैल्यू के एक बार में कंसिडर करता है और ये इंश्योर करता है क्योंकि आप एरे इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर रहे हो तो हमेशा बड़ा वैल्यू राइट में होना चाहिए, छोटा वैल्यू लेफ्ट में होना चाहिए। तो इंश्योर करता है कि हर बार ऐसा हो, हर बार ऐसा हो। अब मैं दोबारा से चला के आपको दिखाता हूँ। Now look at this, सबसे पहले सिक्स और फाइव में कंपेयर किया, सिक्स बड़ा उसको राइट में होना चाहिए, स्वैप कर दो, ओके ये डन। फिर आगे बढ़ो, अगला इटरेशन, एक इटरेशन में अगली वैल्यू सिक्स और थ्री में यहाँ भी स्वैप होगा, सिक्स बड़ा है तो राइट में होना चाहिए। अब सिक्स बड़ा वैल्यू चलता जाएगा। नाउ सिक्स और वन में अगेन ऑर्डर गड़बड़ है, वन लेफ्ट में आएगा, सिक्स राइट में जाएगा, very good. Six and eight, या I think order is okay, यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये एज इट इज रहेगा। सेवन एट में अगेन स्वैप होगा और आप देख सकते हो होता ये है, एक इटरेशन के लास्ट में जाते जाते, गारंटी नहीं कि सब कुछ सॉर्ट होगा, लेकिन जो लार्जेस्ट वैल्यू होगी ऑफ द एरे 110% वो एक्सट्रीम राइट में आ जाएगी। फाइनली फोर स्वैप होगा एट से, एंड देयर यू सी कि यहां तक का जो पार्ट है काइंड ऑफ वो हमारा सॉर्ट हो गया। तो अगली बार जब मैं इटरेशन बाय इटरेशन चलूंगा मुझे एट तक आने की जरूरत नहीं। तो after the first iteration largest value sink हो गया लास्ट में। फिर यही प्रोसेस, फिर ये करो, फाइव सेवन में नहीं, वन इधर है, ये क्या करता है धीरे धीरे चलता रहता है और ये रिलेटिवली भी सॉर्ट होता जाएगा। सिक्स सेवन में, फाइव सिक्स में ओके है, सिक्स सेवन में ओके है, सेवन और टू में ओके नहीं, स्वैप करो, टू पहले आना चाहिए, सेवन बाद में जाना चाहिए, करो भाई, ये स्वैप कर दिया। देन सेवन फोर में भी ओके नहीं है, सेवन बाद में फोर पहले स्वैप कर दो, and then you see second iteration हमारी कंप्लीट और सेवन तक का हमारा एरे सॉर्ट हो चुका है। फिर यही कहानी थ्री वन में ओके नहीं, फाइनली वन अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच ही जाएगा, सबसे छोटा था ना स्टार्टिंग में होना चाहिए था। Then three five it is okay, then five six also okay, कोई स्वैप नहीं, राइट बड़ा वैल्यू राइट में ही है। सिक्स एंड टू में स्वैप चाहिए, स्वैप करो भाई, ये लो सिक्स आएगा राइट में, टू जाएगा लेफ्ट में, and then finally six and four एक और स्वैप चाहिए। इतना आसान हो गया इस पूरे you know animation से समझना कि मुझे काइंड ऑफ कोड ना भी लिखूं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप अप्रोच समझा पा रहे हो। Then one and three already done, three and five again this is done, five and two again swap चाहिए सर, तो टू आ जाएगा लेफ्ट में, फाइव चला जाएगा आगे, and proceeding further the five and four again इस पर स्वैप चाहिए, तो फोर आएगा पहले एंड फाइव जाएगा बाद में। अब आप देख सकते हैं फाइव तक की कहानी हो गई। Then one three two and four order okay, order not okay, three को स्वैप करिए टू से, तो टू आ जाएगा लेफ्ट में, थ्री जाएगा राइट में, and then you have three and four totally okay. I think this is already sorted. Analyse मैं जरूर करूंगा, अभी भी अपना काम पूरा करूंगा। Then again this is also okay, और फाइनल लेवल पे this is done. So that is how you see. ये तो पागल है, फिर से चालू हो जाएगा, but that is how you see bubble sort कैसे काम करता है, है ना। मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ, रियल लाइफ में आपको मान लीजिए बच्चों की एग्जामिनेशन कॉपी या कोई भी रोल नंबर है उनको अरेंज करना है, आप हमेशा हर एल्गोरिथम के बाद ये सोचो ये आप रियल लाइफ में यूज करोगे क्या, रियल लाइफ में ऐसा ना, रियल लाइफ में यूज नहीं करोगे, but let it be. Approach क्या है और कंप्यूटर में किस तरह से काम करता है, I think ये बात समझ आई होगी। जिसको भी अगर आप समझो तो can I say this is like n minus one और वन, एक बार में एक प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, हर इटरेशन में जो लार्जेस्ट वैल्यू होगी that will be shrink to the extreme right, isn't it. तो अगेन ये भी अगर मैं आंसर करूं टू your first question, क्या ये भी एक तरह का सब्ट्रैक्ट एंड कॉन्क्योर है? हाँ, सब्ट्रैक्ट एंड कॉन्क्योर है सर। जो जो वैल्यू है वो राइट में जा रहा है और बचा हुआ है वो एक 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 एक, so this is n minus two n minus three कम होता जाएगा और एक दिन ये भी सॉल्व हो जाएगा, है ना। So that is a philosophy जिस पे काम करता है। एक ही सिमुलेशन देखिए, बहुत शानदार है, बहुत शानदार है। हो क्या रहा है ये देखो, कंपेयर करते चलता है, बड़ा राइट में बड़ा राइट में, और हर इटरेशन में आप देख रहे हो जो बड़े वाले वैल्यूज है वो धीरे धीरे अपनी लोकेशन लेते जा रहे हैं। Look at this, this is beautiful, this is beautiful. इसको एक बार इसको मन करता है सर चलने दो, दो चार बार चलने दो, इसको ऑब्जर्व करने दो, बहुत सही आपको समझ आएगा। देखो अभी हमने क्योंकि उसका आइडिया देख लिया, पेयर बाय पेयर ये हर बार कंपेयर कर रहा है, जहां भी जरूरत है अगले में स्वैप करते चला। पहले से देख लेना, देखो अगले इटरेशन में स्वैप हो जाएंगे, अगले इटरेशन में ये ये स्वैप हो जाएंगे, देखिए इधर आ गया, ये स्वैप हो जाएंगे लाइक this. तो हर इटरेशन में ये स्वैप करते चलेगा, जो लार्जेस्ट वैल्यू होगी उसको लास्ट में लेके जाएगा। एक बार और चलने दो, करो आप एनालाइज, देखो जब देखोगे इसको रन करोगे तो one by one value by value आपको पूरी बात समझ आएगी सर, और आप देख पाओगे दिमाग में घुस जाना चाहिए। Bubble sort, shell sort, sinking sort, bubble sort, shell sort, sinking sort, bubble sort कैसे pair by pair one by one काम करता है। तो I think animation, ID, everything is okay and now we understand कि ये काम कैसे करता है। सर एग्जैक्ट इंप्लीमेंटेशन कराओ एक बार, करते हैं सर। या now this is the exact implementation. अच्छा, इसके दो वेरिएशन है, मैं आपको बताऊंगा वेरिएशन क्या है। One variation is without flag, तो पहले बेसिक कराता हूं, then one variation is there with flag, फिर वो भी करा दूंगा। यस, तो again let me take some random values. 20 भर देता हूं, इधर लेट मी से 40, इधर 70 रख लेते हैं, चलो राउंड वैल्यू ले रहे हैं ना, 20 40 70, इधर रख लेता हूँ 10, इधर रख लेता हूँ व्हाट शुड आई टेक, इधर रख लेता हूँ 80 और यहाँ रख लेता हूँ 10 20 30। Suppose this is an idea. अब गौर करिए इंडेक्स देखिए कैसे चल रहा है। So we are into bubble sort, n का वैल्यू अगेन इस केस में भी हमने 6 लिया है। टोटल uh, पहला लूप चला रहा है 1 से लेके एन माइनस वन तक। एन माइनस वन तो क्यों चला रहा है अभी समझ जाओगे आप। अगेन जब यू नो एन सॉर्ट हो चुके तो बचा हुआ जो पार्ट है वो ऑटोमेटिकली सॉर्टेड है। आगे बढ़ो, देखो कैसे काम करेगा। के का वैल्यू 1 से चला रहा है, कहां तक जाएगा, एन माइनस वन तक। सो 1 2 3 4 एंड 5, पांच इंडेक्स पे मैं चला रहा हूँ। पीटीआर क्या काम करेगा ये भी समझिए। पीटीआर हर इटरेशन में आपके साथ चलेगा अंदर अंदर। So let me have a PTR and PTR is initialize to 1। ये कंडीशन देखो, ये धीरे धीरे आपको समझ आएगी। वाइल लूप की कंडीशन फॉर के अंदर वाइल है। While PTR is less than n minus k. Now right now PTR का वैल्यू है 1 जो इनिशिएट किया है। What is n minus k? इस पूरे इटरेशन के अंदर n का वैल्यू है 6 और क्योंकि मैं पहली बार अंदर आया हूं तो k का वैल्यू है 1, तो 6 माइनस 1 यानी कि ये वैल्यू हो गया मेरा 5, isn't it? This value is 5, so obviously 1 is less than 5, I can go inside. APTR, क्या APTR plus 1 से ग्रेटर है? वही फंडामेंटल बात। तो यहाँ पे PTR की वैल्यू 1 है, क्या 40 20 से ग्रेटर है? हाँ ग्रेटर है। ग्रेटर है तो सीधे सीधी बात नो बकवास, सीधी बात नो बकवास, सीधे कह रहा है ग्रेटर है तो स्वैप करो। If it is a sorted array तो बड़ा वैल्यू किधर होने का, बड़े वैल्यू को राइट हैंड साइड में होना है ना सर। तो इसको स्वैप कर देता हूँ। So now that is 20 and that is 40, है ना। PTR is equal to PTR plus हर बार होगा, तो मैं दोबारा आया पीटीआर का वैल्यू 2 लेके, क्या 2 अभी भी 5 से कम या बराबर है? हाँ है, आई गो इनसाइड। क्या 40 70 से APTR is greater than APTR plus 1, क्या 40 70 से ग्रेटर या बराबर है क्या? नहीं है। कंडीशन फेल हुआ तो मैंने स्वैप नहीं किया, बट पीटीआर प्लस 1 तो हमेशा होगा। Now PTR becomes 3, APTR is greater than APTR plus 1, क्या 70 80 से ग्रेटर है क्या? नहीं, वो भी ग्रेटर नहीं है। कंडीशन अगेन फेल हुआ, मैं बाहर आया, but again PTR goes to 4। Now there you see A of 4, क्या 80 10 से ग्रेटर है क्या? APTR is greater than APTR plus 1, जी हाँ ग्रेटर है। इस बार स्वैप होगा, सो 10 आ जाएगा इधर और 80 पहुंच जाएगा इधर। एंड देन मैं बाहर आऊंगा P T R plus one five तक। अब देखिए फाइव पे भी चल रहा है क्या? हाँ चल रहा है। Five is less than equal to five, condition बिल्कुल काम कर रहा है। तो नाउ यू कैन सी कि क्या 80 30 से ग्रेटर है? हाँ है, और ये होना भी था क्योंकि फर्स्ट इटरेशन के बाद जो हमने प्लान किया था, है ना, ये वैल्यू राइट में चला जाना था। तो लार्जेस्ट वैल्यू है इधर क्या आएगा 30, largest value is sink to the extreme right, six index पे पहुंच गया है, है ना। अब जब मैं दोबारा काम करूंगा P T R plus one is equal to six, six पे काम करेगा, फेल हो जाएगा। So what is this N minus के, अब आप समझोगे ये दरअसल आपको बताता है कि बबल कितनी बार बनाने हैं, है ना। तो क्योंकि वैल्यू मैंने छह लिया है तो पेयर बाय पेयर चलूंगा तो पांच बार बनाऊंगा काम होगा, ये वो वैल्यू है। Now you come out, you enter again, and this time आपके लिए आउटर फॉर लूप में के का वैल्यू हो जाता है टू। पीटीआर को दोबारा से इनिशियलाइज करेंगे, ये पूरा काम फिर से होगा, है ना। तो क्योंकि इंटरनल लूप की कहानी है सर, तो ये पीटीआर हो गया दोबारा से वन। फिर आपसे पूछूंगा अब बताओ एन माइनस के, एन का वैल्यू तो सिक्स ही है, बट इस इटरेशन में के का वैल्यू टू है, so six minus two is four, यानी कि इस बार ये जो लूप है ये चार बार चलेगा। चलो अंदर चलो, एक एक करके देखते हैं। A P T R is greater than A P T R plus one, फिर से चेक करो क्या ट्वेंटी फोर्टी से ग्रेटर है? नहीं है, कंडीशन फेल, बाहर आ जाओ। फिर पी टी आर प्लस वन हो जाएगा। क्या फोर्टी सेवन से सेवेंटी से ग्रेटर है? नहीं, बाहर आ जाओ। फिर पी टी आर थ्री हो जाएगा। क्या सेवेंटी टेन से ग्रेटर है? हाँ है, स्वैप होगा तो टेन आएगा थ्री पे, और धीरे धीरे करता है, ये देखो धीरे धीरे चीजें माइग्रेट होती हैं, धीरे धीरे आपको छोटी वैल्यू लेफ्ट में और बड़ी वैल्यू राइट में जाती हुई नजर आएंगी। एंड देन एक बार और प्लस होगा, फोर पे चलेगा, then forty thirty seventy thirty again swap होगा, तो सेवेंटी आएगा इंडेक्स नंबर फाइव पे और थर्टी आ जाएगा फोर पे, and that will be all, क्योंकि उसके बाद पीटीआर हो जाएगा five, and five is not less than equal to four. And then you see क्या इस बार सच में ये बबल सिर्फ चार बार ही करने थे? हाँ, क्योंकि एक तो सॉर्ट कर चुका, पांच वैल्यू थी, पांच पे चार बार बबल बनाओगे चलेगा। अब आई थिंक इस तरह से आप फर्दर आगे जा सकते हो। अगले इटरेशन में twenty forty okay, forty ten not okay, so this ten this forty, forty thirty not okay, so this thirty and there is forty. अगली इटरेशन में ट्वेंटी टेन नॉट ओके, टेन बेचारा कहाँ से ट्रेवल करता आ रहा है आप देखो, so thirty twenty okay and this is it, and that is how you sort it out. Yes, so ये सर पूरा आइडिया है bubble sort का, एनिमेशन से भी और एल्गो से भी पूरी बात कंप्लीट की है। क्या डिफरेंस है सर, ये फ्लैग की क्या कहानी है? देखिए मैंने दोनों वर्जन लिख दिए हैं, साइज थोड़ा छोटा है बट मुद्दे की बात आप पकड़ लोगे। This is the older version, this is a version with flag, जहां पर बस आउटर ये जो इनर वाइल लूप है इसके बाहर एक मैं कंडीशन लगाता हूं, क्या कि मैं पहले फ्लैग को इनिशियलाइज करूंगा, यहाँ अच्छा मैंने लिखा नहीं, आप यहाँ मान लो मैं फ्लैग को इनिशियलाइज करूंगा किससे, जीरो से, ठीक है। अब मैं अंदर गया, इमेजिन करो अगर एरे ऑलरेडी सॉर्टेड होगा तो एक बार भी बोलो स्वैप होगा क्या, नहीं स्वैप नहीं होगा। तो मैं अंदर जाऊंगा, वाइल में हर बार कंडीशन चेक करूंगा क्या A P T R A P T R plus one से बड़ा है, नहीं है, तो कंडीशन हर बार फेल होगी। मैं लूप से बाहर आऊंगा और फ्लैग का वैल्यू जीरो ही रहेगा। जीरो मीन्स फॉल्स, फॉल्स का उल्टा that is negation false, false का उल्टा ट्रू, तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी और ब्रेक हो जाएगा, यानी कि इस लूप से मैं बाहर आ जाऊंगा। ब्रेक का मतलब कि एवरीथिंग इज ऑलरेडी सॉर्टेड। भाई अगर एक बार भी स्वैप नहीं हुआ तो फिर मुझे कुछ करने की जरूरत है क्या? फिर मुझे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, इजंट it. लेकिन अगर एक बार भी स्वैप हुआ, हुआ देर यू सी, आप अंदर जाएंगे, जैसे ही स्वैप होगा मैं फ्लैग की वैल्यू वन कर दूंगा। अब वन को आप क्या ट्रीट करेंगे बोलिए? वन को आप ट्रीट करते हैं आप बेसिकली ट्रू, और ट्रू का जब नेगेशन करेंगे ना दैट विल बिकम फॉल्स। तो उस केस में ये ब्रेक कभी होगा नहीं, यानी कि जब तक स्वैपिंग हो रही है तब तक इसको समझ आ रहा है कि हाँ आगे काम करना है, लेकिन जैसे ही इसको लगेगा स्वैप होना बंद हो गया और फ्लैग की वैल्यू जीरो ही रह गई, उसके बाद आपको कभी दोबारा काम करने की जरूरत नहीं है, that will be sorted. So this is the idea with flag, जिससे ऑब्वियसली कॉम्प्लेक्सिटी में हमें हेल्प मिलती है। कैसे, मैं आपको समझाता हूँ। एनालिसिस शुरू करते हैं। सो डिपेंड्स ऑन स्ट्रक्चर और content. So I will say understanding this idea, I will say both. Why both? Because अभी आपने देखा जो मेन इंपॉर्टेंट वेरिएशन है तो फ्लैग वाला है, तो अगर इंप्रूव्ड वर्जन है तो हम वही यूज करेंगे। जब फ्लैग वाला आइडिया यूज करेंगे, यहाँ पे फ्लैग को जीरो करना है हर बार, है ना। जब फ्लैग वाला आइडिया यूज करेंगे तो क्या अगर एरे ऑलरेडी सॉर्टेड होगा, एरे अगर ऑलरेडी सॉर्टेड होगा तो क्या ये पूरी कहानी बार बार चलानी पड़ेगी? नहीं। अगर एरे ऑलरेडी सॉर्टेड नहीं होगा तो क्या चेंज होगा? क्या वाइल लूप बार बार चलेगा? हाँ। तो इसलिए मैं यहां पर बोल रहा हूं बोथ। दोबारा समझिए, आप इनपुट केस कैसा दे रहे हो उसकी वजह से bubble sort का रन टाइम चेंज हो रहा है, उसकी वजह से वाइल लूप को कितनी बार काम करना है वो चेंज हो रहा है। तो इसका मतलब ये पहले जो हमने पढ़ा सिलेक्शन सॉर्ट, उसकी तरह से स्ट्रक्चर पे नहीं, स्ट्रक्चर और कंटेंट दोनों पे काम कर रहा है, है ना। तो हम बोलेंगे both. Internal external, I think again internal, क्या इसने कोई स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी यूज किया? जी नहीं, बिना किसी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कांस्टेंट स्पेस में काम किया। So it is also an example of internal sorting algorithm. Stable unstable, again दोबारा देखिए, स्वैपिंग मैं कर रहा हूं and and look at this condition. Swap मतलब बहुत आसान है इमेजिन करना, स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन लिखा हुआ है सर, स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन, तो अगर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तो हम कभी ये स्वैप करेंगे नहीं, इजंट इट। तो ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से काम करेगा। दिस इज स्टेबल, जो भी कॉपीज हैं वो अपना रिलेटिव ऑर्डर अपनी पोजीशन होल्ड करके रखेंगे। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगेन देखिए, वर्स्ट केस आप इमेजिन करेंगे, सो देयर यू हैव Outer for loop which will go till n, and there you have an internal while loop which is again order of n, and वैसे भी subtract and conquer है तो कॉम्प्लेक्सिटी ज्यादा होनी थी, n cross n complexity will go up to n square, है ना। Now what about the best case, यहाँ पे चेंज होगा क्या? यहाँ बेस्ट केस भी n स्क्वायर होने वाला नहीं, यहाँ best case order of n होगा। क्यों बोल रहा हूँ ऐसा? अगेन आप देख के पूरी बात समझ सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं। ये फ्लैग की वजह से ये वाइल लूप कितनी बार चलेगा? एक बार चलेगा, आप ब्रेक होके इससे बाहर आ जाओगे, इजंट it? तो उस केस में आपको एन स्क्वायर पे नहीं, ऑर्डर ऑफ एन पे, यानी कि बाहर वाला जो फॉर लूप है बट उसी को ध्यान रख के उस पर सेटल करना पड़ेगा। अप्रोच भी आई थिंक ऑलरेडी हम समझ चुके हैं, that is subtract and conquer. एक एक बार में एक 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 वैल्यू एक्सट्रीम राइट तक लेके जा रहा है और पूरी चीजों को मैनेज कर रहा है। तो अगेन अगर मैं कंक्लूड करूं, आ, ये बात तो ठीक है कि इसका जो कॉम्प्लेक्सिटी है that is order of n square, और आमतौर पे insertion sort, bubble sort, you know selection sort, ये काइंड ऑफ एक कैटेगरी के अंदर आते हैं। बट जो इंपॉर्टेंट बात uh, मैं आपको बता रहा था, will you use this idea practically real life में आप ऐसा सॉर्टिंग करोगे क्या ऐसे? ना, this is not very important, real world में तो यूज होने की बात ही नहीं। बट फिर भी एक एफिशिएंट एल्गोरिदम जैसे हमारे पास है मर्ज सॉर्ट, हीप सॉर्ट, जो आके जाके पढ़ेंगे जिसमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर ऑलरेडी सॉर्टेड देते हो तो जैसे मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया उस केस में इसकी कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन स्क्वायर है। हाँ, हाउएवर एडवांटेज क्या है कि ये धीरे धीरे सॉर्ट करता है, और जैसे आपने पहले भी देखा था अगर आप इसको kind of already sorted array दोगे उस पर जल्दी काम करके बाहर आ जाता है, है ना। तो ये अलग अलग अप्रोचेज हैं। यहाँ तक वीडियो आपने देखी है तो पूरी बात आपको समझ आई होगी। आई थिंक आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं भी किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन क्लिक करिएगा और ऑल का बटन दबाइए, क्योंकि अगर आप फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, किसी भी ईयर के अंदर इवन पास आउट भी हैं, बैक टू बैक वीडियोस लेके आते हैं इंक्लूडिंग एवरी आइडिया, सिर्फ पढ़ाई के बारे में नहीं, जनरल अंडरस्टैंडिंग जो एक C S I T student को पता होनी चाहिए। कोशिश है आपके लाइफ में वैल्यू जनरेट करें और इस कंट्री को कहीं ना कहीं ऊपर ले जाने में मदद करें। Thank you so much.